bhojpuri cinema इंडस्ट्री की मशहूर अभिनेत्री Akshara Singh जल्द ही दर्शकों के बीच एक बड़ी धमाकेदार फिल्म लेकर आने वाली हैं और Akshara Singh इस बार की फिल्म में एक्शन, ड्रामा, रोमांस सब कुछ देखने को मिलेगा। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं भोजपुरी अभिनेत्री और बिहार की शेरनी कही जाने वाली Akshara Singh और बॉलिवुड एक्टर Rahul Sharma की नई फिल्म के बारे में, जिस फिल्म का नाम है डार्लिंग। और Akshara Singh और Rahul Sharma की वही फिल्म है जिसके प्रमोशन के लिए Akshara Singh इस फिल्म के मेकर्स के साथ आज से एक महीने पहले पटना में प्रमोशन के लिए आई थी। और ये फिल्म डार्लिंग के प्रेस कॉन्फ्रेंस में Akshara Singh से जब पूछा गया था कि डार्लिंग फिल्म की स्टोरी क्या है, तो Akshara Singh ने मीडिया कर्मियों से बातचीत के दौरान अपनी फिल्म को लेकर बताया था कि स्कूल और कॉलेज लाइफ का जो प्यार होता है उसको कोई भूल नहीं सकता है, इसलिए मैं डार्लिंग फिल्म के माध्यम से लोगों की स्कूल की याद को ताजा करने के लिए ये फिल्म लेकर आई हूँ। Akshara Singh बताती है कि डार्लिंग फिल्म में किरदार को मैंने और Rahul Sharma ने निभाया है। इस फिल्म में मैं रॉक स्टार सिंगर की भूमिका में हूँ। बाकी अक्षरा से जब पूछा गया था कि आप लंबे समय के बाद इस फिल्म में नजर आ रही हैं, तो Akshara Singh ने कहा कि फिल्म इंडस्ट्री में यूथ का आना बहुत जरूरी है, इसलिए जब मैंने सुना कि डार्लिंग में राहुल अभिनेता का किरदार निभाएंगे तो हमने भी इस फिल्म के लिए हाँ कर दिया, क्योंकि राहुल बिहार मुजफ्फरपुर जिला के रहने वाले हैं और इनके पापा के साथ हम लोगों का पारिवारिक संबंध है और ये भी एक कारण था कि मैं Rahul Sharma के साथ फिल्म में काम करना चाहती थी, इसलिए मैंने इस फिल्म के लिए हाँ कर लिया था। आपको बता दें कि Akshara Singh पटना फिल्म के प्रमोशन के लिए उस वक्त आई थी जब इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था, लेकिन हम आपको बता दें कि Akshara Singh की आने वाली नई फिल्म डार्लिंग के रिलीज डेट का अनाउंसमेंट भी अब हो चुका है, यानी जल्द ही ये फिल्म अब आपके सिनेमा घरों में रिलीज हो सकता है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि Akshara Singh और Rahul Sharma की आने वाली नई फिल्म डार्लिंग आखिर कब तक सिनेमाघरों में आएगी। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। डार्लिंग फिल्म को लेकर Akshara Singh के साथ इस फिल्म में नजर आने वाले एक्टर Rahul Sharma जब पटना प्रेस कॉन्फ्रेंस में आए थे, तब उनके आने वाली पहली bhojpuri film डार्लिंग को लेकर उनसे कुछ सवाल भी किया गया था। Rahul Sharma ने अपनी पहली bhojpuri film डार्लिंग के लिए कहा था कि ये फिल्म इस जमाने के जो भी नौजवान यानी जो यूथ हैं उनको ध्यान में रखकर ये फिल्म बनाई गई है। इसमें दिखाया गया है कि लड़के अपने प्यार को पाने के लिए सनकी हो जाते हैं, इसलिए यूथ के लिए ये फिल्म बहुत खास है। इसमें सभी टीम ने मिलकर अच्छा काम किया है। इतना ही नहीं, Rahul Sharma ने बताया था कि डार्लिंग फिल्म मेरी पहली bhojpuri film है और मेरी पहली bhojpuri film लेकिन की शुरुआत काफी अच्छी अभिनेत्री के साथ हुई है। मुझे Akshara Singh से बहुत कुछ सीखने को मिला है। वो मुझे सेट पर बहुत अच्छे अच्छे कोऑपरेट करती थी, मुझे सिखाती थी। बाकी Akshara Singh के फैंस को Akshara Singh के आने वाली नई फिल्म डार्लिंग का बहुत बेसब्री से इंतजार था और अक्षरा के फैंस ट्रेलर देखने के बाद से ही जानना चाहते थे कि आखिर Akshara Singh की फिल्म डार्लिंग सिनेमा घरों में कब तक आएगी। तो आपको बता दें कि Akshara Singh ने अपने फैंस के इंतजार को देखते हुए इस फिल्म की रिलीज डेट का अनाउंसमेंट अपने सोशल मीडिया से कर दिया है। जी हाँ, भोजपुरी क्वीन Akshara Singh ने डार्लिंग फिल्म का एक पोस्टर अपनी स्टोरी पर शेयर करते हुए लिखा है कि डार्लिंग फिल्म आने वाले सात जुलाई को सिनेमा घरों में रिलीज कर दी जाएगी। यानी भोजपुरी दर्शक और Akshara Singh के फैंस इस फिल्म को सात जुलाई को अपने नजदीकी सिनेमा घरों में जाकर देख सकते हैं। और बाकी बात करें इस फिल्म के मेकर्स की, तो आपको बता दें कि Baba motion picture private limited के बैनर तले बने डार्लिंग फिल्म के निर्माता प्रदीप के शर्मा हैं। इस फिल्म के डायरेक्टर रजनीश मिश्रा हैं। उन्होंने डार्लिंग फिल्म की कहानी को खुद लिखा है। बाकी इस फिल्म के को प्रोड्यूसर अनीता शर्मा हैं। बाकी बात करें इस फिल्म के स्टार कास्ट की, तो आपको बताते चले कि Akshara Singh, Rahul Sharma के अलावा इस फिल्म में अमित शुक्ला और सृष्टि पाठक भी नजर आने वाली हैं। बाकी इस फिल्म के डीओपी प्रमोद पांडे हैं। और आपको बता दें कि Akshara Singh ने अपनी नई फिल्म डार्लिंग के बारे में बात करते हुए बताया था कि इस फिल्म की शूटिंग अयोध्या में हुई। और जैसे ही Akshara Singh ने ये बात कही, वैसे एक पत्रकार ने Akshara Singh से पूछा कि बिहार के कलाकार बिहार को छोड़कर शूटिंग करने के लिए यूपी और दूसरे राज्यों में क्यों जाते हैं। इस पर, इस पर Akshara Singh ने कहा कि बिहार सरकार से कई बार यहाँ फिल्मों की शूटिंग के लिए सुविधाएं मुहैया कराने की मांग की गई है, लेकिन आज तक सरकार ने कोई सुविधा नहीं दी है। Akshara Singh ने कहा कि मैं सरकार से हर बार ये मांग करती हूँ कि बिहार के कलाकार को यहाँ सुविधा मुहैया कराया जाए ताकि फिल्मों की शूटिंग यहीं की जा सके, लेकिन सरकार इन बातों पर कोई ध्यान ही नहीं देती है। बाकी आपको बता दें कि डार्लिंग फिल्म को लेकर Akshara Singh ने यह भी कहा था कि मेरा प्रयास रहता है कि जब युवा प्रतिभा को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा तभी बिहार आगे बढ़ेगा, इसलिए वो नए कलाकारों को प्रमोट करती रहती हैं। बाकी अक्षरा ने अपनी फिल्म के लिए बताया कि एक रोमांटिक फिल्म होने वाली है जो गानों से भरपूर होगी। बाकी आपको एक बार फिर बता दें कि Akshara Singh की फिल्म डार्लिंग आने वाले सात जुलाई को आप सबके नजदीकी सिनेमाघरों में रिलीज कर दी जाएगी। और इस फिल्म के बाद Akshara Singh प्रदीप पांडे चिंटू के साथ अपनी आने वाली नई फिल्म अग्नि साक्षी में नजर आने वाली हैं। बाकी इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।